आत्म लोक का उपदेश दिया और जो निरंगतर अनुभव होने बाले आत्म सरूप की प्राप्ती के कारण सब प्रकार की तिशनाओं से मुक्त थे उन भगवान रिशब देव को मैं नमन करती हूँ परमादनिये गुरुवर एवं गुरु वर्याओं के चड़नों में मैं बन्ना करती हूँ उपस्थित विद्वान एवं धरम प्रेमेशोतागर्ण अभी हाँ योग पर बात हो रहे थी तो मुझे एक बात कहनी है इस पर कि बंगाल के साहिते में योग दर्शन के उपर एक काफी महां काम होता है हिंदू माइथालोजी में उसमें मीन नात मसेंद्र नात और एक योगी योगियों की बंशावली है तो उसमें जो मीन नात की गुरू है उनको आदी नात कहते हैं तो ये एक एतिहासिक तत्य है जो जैन पर परामेयोग को बहुत प्राचीन बता सकता है अब मैं अपने करूंगे कि कम से कम समय में अपने जादा से जादा आप लोगों को बता सकों आज से 26 वर्षपूर्व भग्वान महावीन ने अपनी तपश्यों असाधना के लिए ये शेत्र का वरण किया था जहां उनके जीवन की कई मैं तपून घटनाएं घटी थी और ये किन लोगों के बीच में क्या था और वो लोगों कोन थे किस जाती के थे कहां से आए थे उनका क्या धर्म था क्या जीवन शेली थी और वर्तमान में आज उनकी क्या अवस्ता है और किन परिस्टियों और परिवेश में बहरे रहे हैं यह एक गहन शोत का विशे है जो हमें सिर्फ अपन ही नहीं करते वरन हमें संस्कृति के आदिशो तक ले जाते हैं आप जैसा कि यह मालूम है कि रिशब देव ने अपने दिख्षा के पूर्व अपने सौब पुत्रों को विभिन्रे शेत्रों का राज प्रदान किया था अन बंग और करिंग शेत्र आज उनके पुत्रों के नाम की इसमेती को जीवन तरखे में हैं इस बात के प्रमान सुरूब बिहार और बंगाल के सीमान जारखंड में हमें एक ऐसी प्राचेन जाती मिलती है जिसे हम सराग कहते हैं और जिसके इतिहास के विशे में बहुत ही कम काम हुआ है संगदाज गणी रचित वसुदेफ हिंडी जैन कता साहित में एक प्रमुक स्थान रखता है और इसमें भी सराग जाती का वर्नन हमें मिलता है महा के राजा पांडरू जो थे महापुनरू उनके जो पिता थे और माता थी उन्होंने जैन प्रबज्जा ली थी और उनकी माता वसुमती जो थी वो शिखर जी जाती थी शाम के समय में अते उनका जो राज्य था वो शिखर जी के बहुत ही करीब था बराकर जिले से करीब साथ किलोमीटर दूर पे था और ये आज का वानीजी के इंद पांडरा है जो के धनबाद जिले में पड़ता है शिखर जी भी मही पास में एक्दम बिलकुल पास में है और बहाँ पांड़ा ग्राव में हमें वसुदेव का स्मारक भी मिलता है क्योंकि वसुदेव के पुत्र ही महापुन्रु थे और बहाँ पर प्राचिन स्थू, मूर्थियां, मंदिर के बहुत से भगनावेश देखने में हमें मिलते हैं अजे नदी के उत्तर दक्षिन तर्ट पर महाभारत कालिन अफशेशों का मिलना भी हमारी इस बात के पुस्टी करता है कि सराग जाती बहुत ही प्राचिन थी पुरातित्तवित पीसी दासगुपता ने इन अफशेशों को रात्ते युगीन बताया है यही कारण है सराग जाती समेश शिकर और पाशनात के पती अटूट शिद्धा रखती है परबती काल में सराग जाती के अनेक भाग हो गए और इन्हें अपने मुल स्थान से दक्षिन की और पलायन करना पड़ा अपने आस्तित्व की रक्षा के लिए और इनमें एक शिकरिया नाम के सराग आज भी मौझूद है यह मानेता है कि किसी भी जाती के कुल और गोत्र के नाम उनके पूरवजों के नाम पर परंपरा से चले आते हैं इस सराग जाती के लोगों के गोत्र तिथंकरों के नाम पर है धर्म देव, अनन्द देव, आदी देव, रिषब देव जिन में रिषब देव प्रमुख है शिकर जी में वस्तित, सराग जाती के अचारे सुेश मौनी जी का भी गोत्र रिषब देव है इससे यह हम कह सकते हैं कि सरागों के पूरवर रिशब्देव या उनके निकट के कोई ऐसे व्यक्ति थे जिन से उनका रक्त संबन्द था सराग शब्द का अर्थ होता है श्रावक श्रमनकारी और पाशात्य विद्वानों ने ही सरप्रथमेस अर्थ को प्रशलित किया और यदि हम देखें तो पूरे विश में और हमारे देश में भी प्राग इत्यासिक युग से ही अधिकांज जात्यों के नाम उस जाती के जातिगत पेशे और उसके आदि भूमी के अधार पर रखे गए हैं इस जिसी से हम देखते हैं, तो सराग, सराग, सराकी, सरापी, सरोगी, आदिशब, सर और आगी से आए हैं, सर का अर्थ होता है निसित करना और आगी का अर्थ होता है अगनी, यानि अगनी से कुछ निसित करना, तो नव पाशान यूग तक मनुष्य यही जानता था कि अगन मूल निवान प्रदात निसित किये और इसलिए शायद इन्हे सराग कहा गया सरागी और अगने पुत्र के रूप में यह जाती शेस्ट समान से विभूशित हुई थी सराग जाती धातु विद्या में अत्यन्त उन्नत और पारदर्शी थी इन्हों नहीं तामर शिर्प को उनत किया सिंग भूम अंचल की तामर ख़दाने इसकी पुस्टी करती है किबल तामर योगी ही नहीं बरन पूरवाचल में लोह योग के सिस्टा भी यह सराग जाती थी राड अंचल में बेग्यानिक तरीके से इन्हों ने प्रचुर पर्वाण में लोह निश्कासन और विन्योग भी किया और इसका बहुत महत्वपूर प्रमान हमें मिलता है सराग जाती की सराग जाती इस देश के लोह शिर्प की करता था थी कि भग्मान महावीर के परवर्ति साहित में जहां तीन लोहचारियों का वर्णन हमें मिलता है, जिसमें पहले थे सुधरमा सामी, दूसरे थे बद्रभावू, कल्प सुत्रकार बद्रभावू, और तीसरे लोहचारे थे कुमान सेन. मैं यहां बहुत संक्षित में ही बता रहे हूँ, और जैनाचारियों का लोहचारे होना ही यह सपस्ट करता है, कि यह लोहचिल्प के पंडित थे और इन्होंने सराग जाती को लोहचिल्प में दक्ष किया, भगवान रिशब देव तथा आनेती थंकरों के बाद प्रजा को जैनाचारे के जैनाचारियों के विशिष्ठ ग्यान और पंडित्तिक हो जाता है, सराग जाती शिल्प कार थी, इसको शिल्प में प्रवींता देने का कार जैनाचारियों का था, नालंदा विश्वेद्याले के जब यदि हम क्रिया कलाब देखें, तो इस बात की हमें उच्छी कोटी का ज्यानवान ही बस्तू के सही उपयोग का विदी का रख बन सकता है, जैसे लोहे के तत्व या गुन धर्म को जानने वाला ही उसके विभिन उपयोग के विदी का पयोग कर निकाल सकता है, इसी को हम तकनिक कहते हैं और जिसे अंग्रेजों ने टेक्नॉलोजी कहा है, अशोक का लोहसम जिसे देखकर आज भी लोग आश्यरे चकित रह जाते हैं, इनकी लोहा तकनिक दक्षकता का प्रत्यक्ष प्रमाण है, चड़रा, पाड़ा, तेलकुपी, पक्फिरा, देलगवाट, बुद्धपूर, बांदा, साका, चेलियामा, दालमा, पवनपूर, ये सब ऐसे स्थान हैं, जहांपर के प्राचीन मंदिर और इस अंचलों में पाई जाने वाली मूर्तियां, सरागगणों की मूर्ति शिल्फ कला को दर्शाती हैं, परवतिकाल में जब इन पर आतियाचार बढ़ गए, तब इन्होंने विवशो कर वस्ट बुनने में लग गए, और तात्वस्ट के दक्ष शिल्फी बन गए, इस प्रकार हम कह सकते हैं, जाती तात्ष शिल्फ, मूर लोह आदी के खनन में दक्ष थी, कल्प सूत्र में लिखा भी है कि रिशब देव ने पूशो को बहत्तर कर लाएं, और इस्टियों को चौसट कर लाएं, तथा सौ प्रकार के शिल्फ कर परजा को सिखाए थे, तो परजा को कलाओं में सिख्षित कर एक शिल्फी वर्क उन प्रातन जीवित संस्क्रती से बिलकुल अचुते रह गए, वर्तमार में इनके परिशे को प्रकाश में लाने का श्रे पाशात्य विर्दानों को जाता है, किसी भी राजी ये देश की सम्रदी इसी शिल्फी वर्क पर अधारित होती है, जिस संपता के बल पर कभी बंगाल और बिहार ने प्राग एतिहासिका से भारतवश में शक्तिशाली साम्राजे स्थापित करने की भूमी का निभाई वेथी धातू संपता, धातू यूग के सूत्रबाद के समय से ही, यहां सभिता का प्रारम हुआ, जिसने परवतिकाल में इस शेत्र को अर्थ और बल से सम् दिनाग 30 जनवरी से 4 जनवरी तक मैं जब बंगाल के पुरूलिया नामक जिले में गई और महां सराक शेत्रों का भ्रमन किया, उसमें पंच कोट नामकस्तान पर एक गुफा देखने को मिली, यह गुफा पहारी में 300 फीट पर असुरक्षित पड़ी थी, और बहुत प्रा गुफा मिली, लेकिन उसका द्वार अभी खुला नहीं है, इस गुफा के अलावा 2500 बश्क पुराने मूर्थियां और मंदिरों के भगनावेश भी देखने को मिले, यह सराक शेली के हैं, यह प्राचीन मूर्थियां खुले अकाश के नीचे रखे हुई हैं, जिन में तेल कुपी के भेरवनात और पक्वीरा के महाकाल भेरव दोनों ही तिठंकर मूर्थियां हैं, मिस्टर डॉल्टन ने इन्हें 500 से 600 इस्वी पुर्व का बताया है, अभी तक जो कुछ सुना था और जो कुछ देखा, उसे मुझे वहां जाने के लिए प्रेरित किया, और महां ज रह गई इस अंचल की पुराकर्ती को देखकर, दो फरवरी 1998 के आजकल समचार पत्र में पुरुलिया में पक्वीरा नामकस्तान के विशे में लिखा है, कि पक्वीरा में पहले 6 फूट पर, फिर 5 फूट पर और थोड़ा खोदने के बाद लगबग 7 फूट पर पत्थर की प्राचीन मूर्तिया निकल रहे हैं, दस वर्षों से यह क्रम चल रहा है, और वहां के लोगों की धारना है, कि अभी भी वहां सैक्रों मूर्तिया जमीन के अंदर हैं, जिसका समर्थन पुरातत्व विभाग भी करता है, यह हमाजी प्राचीन धरोर हैं, आज भी पड़ी हुई हैं, प्राचीन भारत की संस्कृति और सभेता का किस प्रकार पतन हुआ, और आज भी पतन हो रहा है, जिसकी कहानी सुना रहे हैं, ध्वन्स पत के यह भाशकर शिल्प निदर्शन, आज चरकित हो गई हैं देख कर कि दक्षिन राड शेत्र की धर्टी के नी नीरब होकर एकांत में अश्रू विसर्जन कर रही है, गाउं के लोग मांसिक वा समाजिक मानता पूरी करने के लिए इन मूर्तियों के सामने पशू बल्य भी देते हैं, अइंसा धर्म के साधाक पुरुष, मह अच्छे बस ये हो गया, बस ये नहीं, आप विश्वल बता देजिए, अच्छे ये मैं, ये देखे पारशनात दिखाई दे रहा है, पारशनात के नीचे, ये पूरा जो अंचल है, पकबीरा, पुरलिया, चर्रा, सब है, ये एक, उसी में रखे, वो बहुत में है, हाँ, ये देखे पारशनात है, और पारशनात के नीचे में ये पूरा जो अंचल जो दिख रहा है, ये सारा, ये सारा सराक अंचल है, पुरुलिया का, और यहाँ पर सबसे ज़्यादा हमको मंदिरों के भगनवेश मिले हैं, ये चांदिल डैम जब बना था, तो वहां पर से ये मूर्तियां सब निकली थी, ये भी चांदिल डैम की मूर्ति है, ये है अजे रिवर, अजे रिवर महां जारखन के उपर से होती हुई, ये कटवा तक जाती है, और ये इस नदी के कहते हैं कि भगवान महावीर का निर्वान यहां होता है, ये रिजू अलिका है असलिए, क्योंकि अजे अजे शब्द रिजू, उजू और उजू से रिजू, मतलब रिजू से उजू और उजू से अजे बना ये, बंगाल की भाशा में, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट जगे और यही पर महामार का लिन में अप्शेश हमें मिलते हैं, ये, ये है, अजे नदी के तट पर हमें ये अफ्शेश मिले हैं, जो पांडूरा ज़के हैं, महा भारत का लिन, ये पुरूलिया डिस्क्थ, ये पुरूलिया डिस्क्थ का मैप है, पुरा, ये इसमें प्रते एक जगे पर, आपको मूर्टिया, मंदिर सब मिलते हैं, अब इसमें अलग-अलग जगे का, ये हैं तेलकूपी का, तेलकूपी का मंदिर है और ये ये भी तेलकूपी का है, ये सब पानी में चला गया है, इस समय सब, ये भी तेलकूपी का मंदिर है, सब जो मूर्तियां उसमें से निकली हैं, वो बाहर में ऐसी रख पड़ी हुई है, य यह सब सराक मंदिर है, यह सब उसी एरिया के पुरे मंदिर है, कि पाड़ा का हांस. पीरिड कुछ बारेसो इसवी पूर्व के हैं, कुछ चौती पाचिवी इसवी के हैं, इस सरे हैं. यहमें भीर हो रहा है, मैं डेटेल में बता नहीं पा रही है. यह देल गाटा का है, देल गाटा का मंदिर है, यह पाड़ा का मंदिर है, यह मूर्टी है जिसके आगे बली दी जाती है, पशों की बली दी, बक्रे की बली देते हैं, इसको रोकना बहुत मुश्किल है, क्योंकि यह पॉलिटिकल मामला है, राजनेतिक मामला है, वाँके जो इधायक है, उन्होंने यह शुरू कराया था, तो अब जब तक गौर्णमेंट इसमें सपोर्ट ने करेगा, तब तक यह नहीं हो सकता है, यह दूसरी मूर्टी है, इसमें भी पशुबली दी जाती है, औ किसी और और नाम से सब, यह सारे हैं, यह देखिए, यह सारे अलग अलग जगे की हैं, यह धारा पार्ट, यह सराकों का मिलन सर्दापुनिया, एक जगे है, वहां का यह मंदिर है, सराक मंदिर है, यह पांडरा, जो पांडरा का मैंने वर्ण किया था धनवाद के पास, वह का ये टेंपल है ये धारा पार्ट बाकुडा का बहुलारा का ये मंदिर है जिसमें एक और गनेश है और एक दुर्गा का मूर्ती है बीच में अपने जैन्ति थंगर मूर्ती है ये बहुत ये वो पंच कोट की गुफा है जहां हम लोग गये थे उपर पहाडी के तीन सु फी अगर आप लोग शिखार जी गए होंगे तो मंगल वीजी जी माराज का विद्या पीर चल रहा है शिकर्जी में अगर आप लोग शिकर्जी गए होंगे तो मंगल विजे जी महराज का समाधी है ये पुरुलिया के रगुनादपुर में यहां हम गया दिए ये ऐसी अपेक्षित होके पड़ा हुआ है जिनके नाम पे शिखर जी में विद्या पेट चलता है उनका समाधी है ये ये गाउं में गाउं के बीच अबुत्रे के उपर ये सब जेन आर्टिफेक्ट्स हैं ये एक शिला पठ है ये चामुखा बना हुआ है ये गाउं में पेड के नीचे बाहर में और एक जगे हम गये थे एक वे जैसा जगे बना है उसके नीचे भरा वा मूर्ती है लेकिन वो सब खंडित मूर्ती है ये भी बहुत पुराना है हार मासरा ये बेगुनिया के टेंपल है वो जो दो दिखायते हैं ये बेगुनिया बेगुनिया बराकर के पास है बिल्कुल ये अस्ठपत का ये बना हुआ है वहाँ पर ये मंगल डी है पुरुलिया में वहाँ पर ये चबुत्र के पर सब मिला था ये पुरुलिया जगे का रक्षतपूर और शाका ये दो जगे में अभी रिसेंटली मिला है बिल्कुल उसका मैं आपको यह तलाब है इनको सराकी तलाब बोलते हैं इस तरह के वह जी मतलब मौस्री तलाब जो है उनको सराकी तलाब बोला जाता है यह सराक लोगों नहीं बनवाये थे ये वहां रिशर्दे स्वामी के प्रतिमा में लिए रक्षत पुरा में ये हिसांका में ये जिन मूर्ती है इनकी शैली जो है इन मंदिरों की जो शैली है ये अगर आप देखें तो यहां पर मन में होगा कि बहुत बड़ी एक मूर्ती बनाने की कोई बहुत बड़े शाला थी महाँ पर मूर्ती बना बनाई जाती थी और यहीं से कालिगर्ड लोग आपके इंडुनेशिय अगरे में जाते थे आंकोरवाट का मंदिर है उसकी शैली भी लगभग ऐसी पत्थरों के मंदिर बनी है वैसी है ये मैंने देखा दक्षिन युनान तक चाइना को जो दक्षिन युनान परांत है वहाँ भी मंदिरों के शैली लगभग इसी तरह की है तो यहाँ से ये कालिगर्ड जाते थे सराक कालिगर्ड जाते थे और ये लोग ही बनाते थे और ये सराक लोगों का जो अगर कहेंगे टिबतो बर्मन रेस इनका जो मूल है वो तिबतो बर्मन्रे से कभी वो वहीं से आये हैं उसी जगे से और वहां पर इसकी बात करें थे योग की तो यदि योग के लिए विश्थित अधन करना हो हमें तो तिबती योग को हमें जानना पड़ेगा उससे जैन धरम में जो योग है तब उसको हम बहुत अची तरह समझ पाएंगे वहां पर हमको बहुत चीजे मतलब इस तरह की मिलिया अनयोग वगरे का जो वहां पर जो अनयोग वगरे की बात है वो गौतम स्वामी से लिंक करती है वहां पर कि उन्हों ने इसकी इसको इसकी ज्ञान दिया था लोगों को ये तो बहुत संक्षिप ने हुआ सराग जाती का अब अन्त में मैं थोड़ा सा कह दूँ ख़तम करूं हां ओके अ स्वतनत्रता के बाद दमोदर नदी पर जो बांध बनाएगा उसमें सेक्रो जैन निदेशन नस्थ हो गए पांचे डैम के निर्मान किसमें बीस प्राचीन मंदिर नस्थ हो गए सुवन रेखा नदी पर चांदिर डैम का निर्मान हुआ और 26 मंदिर जल के गर्व में समा गए पांचे डैम के बिपीन दिशा में माइथन डैम का निर्मान किया गया जिसमें अनेक महतवपूर मंदिर बिलीन हो गए इस पकार हम देखते हैं जहां एक और अधुनिक भारत के निर्मान की बात करते हैं वहीं दूसरी दोर अपनी प्राचीन संस्कतिक विरासत को इन विकास शिल पर यह उजनाओं के जरिये नस्थ करने पर हम अमादा हैं लुप्त हो जा रही प्राचीन सराक संस्कति उनके निर्दर्शन और परंपराएं जो हमारे इतिहास की अत्यन प्राचीन धरोर हैं जिनका अबदान भारतिय संस्कति के विकास में अमूल ने रहा है उन सराकों को अधीद के अनकार से पुन्हे अलोग पत पर लाने का प्र पंक्तियों को मैं उदित करती हूँ महवी ने राड की कुटियों में जो लगू देब कभी प्रचवलित किया था क्या उसकी लौ का काजल आज हम हटा पाएंगे क्या सराक जन के रूप में हमारे जो पुर्खे यहां हैं उन्हें हम बगैर पंत भेत के सहेज पाएंगे अह लिक्षा साधना को पुनरजीवित करने का खत्रा मुल लेने की हमत कोई आज कर पाएगा इसी के साथ अपने इस शो निमन को मैं विराम देती हूँ धन्यवाद